हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम परागकोष की संरचना एवं विकास को समझेंगे और साथ ही साथ आपके दो प्रश्न और तैयार हो जाएंगे, एक लघुबीजाणुधानी की संरचना एवं विकास और दूसरा लघुबीजाणुजनन की क्रियाविधि। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, पुष्प का नर जनन भाग एंड्रोसियम या पुमंग कहलाता है। एक पुमंग कई पुंकेसर से मिलकर बनता है। एक पुंकेसर का संरचना कुछ इस तरह का होगा। इसमें देखिए ऊपर का ये जो गोलाकार लोब युक्त संरचना दिख रहा है, यही कहलाता है परागकोष या Anther. यह दो लोब का बना होता है और दोनों लोब आपस में योजी या कनेक्टिव के द्वारा जुड़े होते हैं और साथ ही साथ ये पुष्पासन से एक वृंत की सहायता से जुड़ता है, ये कहलाता है पुतंतु या फिलामेंट। यदि हम इसका एक दूसरा संरचना देखें तो यह कुछ इस तरह का दिखाई देगा। इस तरह से देखिए, यह दो लोब का बना है, अर्थात इसका यदि यहाँ से देखें तो ये हिस्सा एक लोब और ये दूसरा लोब। प्रत्येक लोब में दो दो पराग कोष्ठ पाए जाते हैं जिनको लघुबीजाणुधानी कहते हैं। ये जो पोलन चैम्बर इसमें दिखाई दे रहा है, इन्हीं को बोलेंगे हम लघुबीजाणुधानी या Microsporangia. इन्हीं के भीतर परागकण या माइक्रोस्पोर का निर्माण होता है। सबसे पहले हम परागकोष के विकास और परिवर्धन को देखते हैं। तो देखिए, इसका निर्माण इस थैलेमस के ऊपर एक छोटे से इस प्रकार की संरचना के रूप में होता है। इसमें किसी भी प्रकार का कोष्ठ वगैरह का निर्माण नहीं हुआ होता, इसमें कोई भी लोब या चैम्बर नहीं बने होते हैं। इसके बाहर इस तरह का एक आवरण होगा, ये कहलाता है Epidermis, बाह्य त्वचा, और इसके भीतर इस तरह से विभज्योतक ऊतक मेरिस्टेमेटिक टिश्यू भरे होते हैं। ये इसका प्रारंभ अवस्था है। तो सबसे बाहर ये बाह्य त्वचा या Epidermis, और ये जो सब कोशिकाएं दिख रहे हैं भीतर की ओर, ये कहलाते हैं विभज्योतक ऊतक।
अब उसके बाद देखिए इस परागकोष में जब ये बनना प्रारंभ होते हैं उस समय के लिए इसका दूसरा स्टेज का चित्र बनाएंगे। इसमें बाहर तो एपिडर्मिस का इस तरह से आवरण पाया ही जाएगा और इसके भीतर ये जो विभजोत्तक ऊतक है इसकी चार कोशिकाएं चारों कोनों पर, ये एपिडर्मिस के नीचे की कोशिकाएं थोड़ा सा आकार में बड़ा हो जाते हैं और बाकी कोशिकाओं से अलग दिखाई देंगे। इस कोशिका को बोलते हैं प्रप्रसु कोशिका या आर्कीस्पोरियल सेल, आर्कीस्पोरियल सेल। और यही कोशिका आगे चलकर इस लघु बीजाणुधानी और उसके बाहर के आवरण का निर्माण करता है। और बाकी इसमें जो विभजोत्तक ऊतक है इसको इस तरह से बना लेंगे। चलिए इसको थोड़ा सा और गाढ़ा कर देता हूँ। तो चारों कोने पे एक एक कोशिका थोड़ा सा आकार में परिवर्तित हो गया, अन्य कोशिकाओं से अलग दिखाई देने लगा। अब इस कोशिका में एक परिणत विभाजन होता है। परिणत विभाजन से ऐसे होगा कि एक बाहर की ओर कोशिका बनेगा, एक भीतर की ओर, अर्थात एक एपिडर्मिस की ओर और एक केंद्र की ओर। तो उसके लिए यहाँ पे एक और चित्र बना लेते हैं। एपिडर्मिस हो गया और ये जो आर्कीस्पोरियल सेल है इसमें इस तरह से विभाजन होगा। ये देखिए दो कोशिका बन गए। बाहर का जो कोशिका है यह कहलाता है प्राथमिक पेराइटल कोशिका या प्राथमिक भित्तीय कोशिका, और भीतर का जो है ये कहलाता है प्राइमरी स्पोरोजिनस कोशिका या प्राथमिक बीजाणुजनक कोशिका। इसका नाम लिख लेते हैं पहले, ये कहलाएगा प्राथमिक भित्तीय कोशिका, प्राइमरी पेराइटल सेल। और ये जो भीतर की ओर है ये कहलाएगा प्राथमिक स्पोरोजिनस या बीजाणुजनक, बीजाणुजनक कोशिका। और बाकी इसमें आप इसी तरीके से इन विभज्योतक ऊतक को भरते जाइए।
अब इस प्राथमिक भित्तीय कोशिका में परिणत विभाजन और लंबवत विभाजन दोनों होना प्रारंभ हो जाएंगे, जिसके फलस्वरूप इसका मोटाई या कहें कि कई स्तरों का बन जाता है। यह तीन से लेकर के पाँच या छः स्तर तक का बन जाएगा और साथ ही साथ यह दोनों ओर से ऐसे वृद्धि करके इस प्राथमिक बीजाणुजनन कोशिका को घेर लेता है और यही इन चारों कोनों में होगा। और साथ ही इस परागकोष का आकार इस लोब के आकार में परिवर्तित होने लगता है। तो देखिए कुछ इस तरह का यह दिखाई देगा, इस तरह से। अब मैं इसमें एक कोने को पहले यहाँ बना लेता हूँ, उसके बाद आप उसको इसमें भर देंगे, आसानी से बन जाएगा। तो यह कुछ इस तरह से बनेगा। इसमें सबसे बाहर तो एपिडर्मिस का स्तर ही होगा। अब उसके बाद इसमें जो ये प्राथमिक भित्तीय कोशिका है ये तीन लेयर बनाता है। पहले मैं बीच की लेयर को बना देता हूँ। ये कहलाता है मिडिल स्तर। यह तीन स्तरीय होता है, तीन लेयर रहेंगे इसमें इस तरह से। और इसके बाहर इसी का एक और स्तर बना होगा, ये कहलाता है Endothecium. इस तरह से देखिए। और एक लेयर इसमें और बनेगा इसके भीतर, इस मिडिल लेयर के भीतर इसी से निर्माण होता है। अर्थात प्राथमिक भित्ति कोशिका से तीन स्तर बनते हैं, Endothecium, Middle layer और भीतर टेपीटम। सबसे भीतर का स्तर टेपीटम। तो यहाँ क्लियर हो गया, प्राथमिक भित्तीय कोशिका तीन स्तर बनाया, बाहर Endothecium, बीच में Middle layer और भीतर की ओर टेपीटम। अब ये जो प्राथमिक बीजाणुजनन कोशिका है इसमें भी कई विभाजन होते हैं और इसके फलस्वरूप इसके भीतर इस तरह से लघु बीजाणु मातृ कोशिकाओं का निर्माण होता है। बहुत सारे लघु बीजाणु मातृ कोशिकाएं बन जाएंगे। तो इसी तरह हम इन चारों कोनों में एक एक बना लेंगे। अब इसका नामांकन कर लेते हैं। ये बाह्य त्वचा या एपिडर्मिस, ये सेकेंड लेयर जो दिख रहा है जो कि प्राथमिक भित्ति से बना है, ये Endothecium या अंतः भित्ति। ये जो पीले कलर का तीन स्तरीय आवरण होता है ये कहलाता है मध्य स्तर या Middle layer. और ये जो भीतर का स्तर दिख रहा है ये कहलाता है टेपीटम। और भीतर ये जो गोलाकार संरचनाएं दिखाई दे रहे हैं ये कहलाते हैं लघु बीजाणु मातृकोशिका, माइक्रोस्पोर मदर सेल। तो इस तरह से इस चारों कोने में एक एक हम बना लेंगे। उसके बाद ये परागकोष का संरचना हो जाएगा। चलिए मैं इसको यहाँ बना देता हूँ। और उसके बाद बाकी स्थान पे आप इसी तरह से कोशिकाओं को ऐसे भर देंगे। और बीच में यहाँ पर एक कंडक्टिंग स्टैंड बना देंगे। तो इस तरह से एक परागकोष का संरचना आप बना सकते हैं। नामांकन के लिए आप इसी को यूज करेंगे। इसमें जो इसमें किया गया है वही चीज़ इसमें कर सकते हैं। एक चीज़ ध्यान रखिए, जहाँ पर पराग कोष का स्फुटन होना होता है, अर्थात जहाँ पर ये फूटेगा वहाँ पर का Endothecium थोड़ा सा पतला हो जाएगा और वह कहलाता है स्टोमियम। अब मान लीजिए यदि आपको सिर्फ परागकोष का संरचना बनाने के लिए आ जाए और उसका वर्णन करना होगा तो इस तरह से पहले चित्र बनाएंगे। आवरण तो आपको पता ही है, आसानी से नामांकन कर लीजिए। उसके बाद इसका वर्णन देखिए कैसे करेंगे कि इसमें निम्न स्तर पाए जाते हैं। पहला होगा बाह्य त्वचा। इसको बताइएगा परागकोष के सबसे बाहर एक स्तरीय आवरण पाया जाता है जिसे बाह्य त्वचा या Epidermis कहते हैं। दूसरा अंतःभित्ति, बाह्य त्वचा के नीचे एक कोशिकीय स्तर अंतःभित्ति या Endothecium का पाया जाता है। इसका मुख्य कार्य है कि यह इन पराग कणों के लिए रास्ता प्रदान करता है। जहाँ पर दो पराग कोष्ठ या लघुबीजाणुधानी होते हैं उनके बीच का जो अंतःभित्ति होता है ये पतला होता है, इसको स्टोमियम कहते हैं। उसके बाद अगला आएगा मध्य स्तर। इसको बताइए कि Endothecium के नीचे या अंतःभित्ति के नीचे तीन स्तरीय, दो से तीन स्तरीय एक आवरण होता है जिसको मध्य स्तर कहते हैं और इसका मुख्य कार्य होता है कि यह संग्रहण का कार्य करता है। उसके बाद नीचे आएगा टेपीटम। बताइए Middle layer के नीचे, मध्य स्तर के नीचे एक कोशिकीय टेपीटम का स्तर पाया जाता है और यह बहुकेंद्रकीय होता है, इसमें एक से अधिक केंद्रक पाए जाते हैं। इसका मुख्य कार्य है इन पराग कणों को पोषण देना। और इस टेपीटम आवरण का एक कार्य और है कि यह परागकण के बाह्य आवरण अर्थात एक्साइन का निर्माण करता है। उसके बाद आएगा लघुबीजाणुधानी। तो देखिए ये जो भीतर टेपीटम के भीतर जो आवरण है या जो कक्ष है ये कहलाता है लघुबीजाणुधानी, जिसके भीतर बहुत सारे लघु बीजाणु मातृ कोशिका पाए जाते हैं। ये इन्हीं प्राथमिक बीजाणु जनन कोशिकाओं के समसूत्री विभाजन के द्वारा बनते हैं। अब एक चीज़ और, आप यहाँ लघु बीजाणु जनन को भी समझिए। देखिए ये जो लघु बीजाणु मातृ कोशिकाएं हैं ये बार बार अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा लघु बीजाणु या माइक्रोस्पोर या परागकण का निर्माण करते हैं। परागकण अगुणित कोशिका होता है, यह क्रिया कहलाता है लघु बीजाणु जनन। परागकण की संरचना हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो इस तरह से आप परागकोष की संरचना एवं विकास को समझ गए होंगे। यदि यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।